क्यों pvr सिनेमा में खाना इतना महंगा होता है? ये सवाल हर किसी के मन में आता ही होगा और आना लाजमी भी है। जहां किसी नॉर्मल सिनेमा घर में ये थोड़ा कॉस्टली तो होता है, पर pvr जितना नहीं। इसे ऐसे समझे, एक नॉर्मल सिनेमा घर में अगर एक पॉपकॉर्न बकेट दो सौ रुपए की बिकती है तो वहीं pvr में पाँच सौ से छह सौ की बिकती है। इस मुद्दे पर खूब बातें होती है, पर इसके पीछे की असल वजह बहुत कम लोग ही जानते हैं। मल्टीप्लेक्स चेन pvr के चेयरमैन अजय बिजली ने इसके पीछे के गणित में बताया कि आजकल सिनेमा घर में कई सारे प्रोजेक्शन रूम होते हैं और कई सारे साउंड्स का भी इस्तेमाल होता है। जहां नॉर्मल सिनेमा घरों में एक या दो ही स्क्रीन होती है और कुछ में तो एसी की सुविधा भी नहीं होती। ऐसे सिनेमा घरों की ऑपरेशनल कॉस्ट कम होती है और वहीं pvr सिनेमा घरों में आपको फुल्ली एयर कंडीशन हॉल और अच्छा साउंड सिस्टम भी मिलता है, जहां मल्टीपल प्रोजेक्शन रूम और मल्टीपल स्क्रीन्स के होने की वजह से ऑपरेशनल कॉस्ट बढ़ जाती है, जो सिनेमा घर में बेचे जाने वाली हर एक चीज से कस्टमर से वसूली जाती है, चाहे वो पॉपकॉर्न हो या पानी की बोतल। अब आप पूछेंगे कि गवर्नमेंट क्यों इन सिनेमाघरों को एमआरपी पर सामान बेचने पर मजबूर नहीं करती, तो इसका सीधा सीधा जवाब ये है, pvr सिनेमाज एक नेसेसरी कमोडिटी नहीं है, बल्कि इसको लग्जरी कमोडिटी के रूप में ट्रीट किया जाता है। और इन सिनेमाघरों का ये तर्क भी है कि ये कस्टमर्स को खाने की चीजें खरीदने पर मजबूर नहीं करते, ये उनकी इच्छा है कि वो खरीदे या ना खरीदे। और यही वजह है कि ये सिनेमाघर खुद को किसी फाइव स्टार होटल की तरह ही ट्रीट करते हैं।